आज हम बात करेंगे उस सीक्रेट की जो बीजेपी में किस्मत चमकाता है। हम बताएंगे उस रास्ते के बारे में जिसके जरिए बीजेपी के कई नेता सियासत का चमकता चेहरा बन गए। किसी ने संगठन में लोहा मनवाया तो कोई सत्ता के उच्च पदों तक पहुंचा। तो ऐसे भी नेता हैं जो संगठन की भी रीढ़ साबित हुए हैं और सत्ता में अपनी छाप उन्होंने छोड़ी है। आज हम ऐसे ही नेताओं के बारे में आपको बताएंगे। अमित शाह, जेपी नड्डा, राजस्थान के नए सीएम भजनलाल शर्मा, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री मोहन लाल यादव, मोहन यादव, ये सभी बीजेपी के नेता हैं। लेकिन एक सूत्र है जो इन नेताओं को जोड़ता है और वो है आरएसएस का छात्र संगठन ABVP. संघ की ये छात्र इकाई बीजेपी नेताओं के लिए नर्सरी की तरह काम कर रही है, जहां से वो सियासत का कायदा सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो चलिए इस दिलचस्प पहलू के बारे में आपको बताते हैं। यहां पर सबसे पहले बात करते हैं गृहमंत्री अमित शाह की। अमित शाह को बीजेपी का चाणक्य कहा जाता है और चुनावी सियासत में विरोधियों को मात देने में वो माहिर हैं और छात्र राजनीति से सियासत का सफर इन्होंने शुरू किया था। उन्नीस सौ तिरासी में ABVP से वो जुड़े और उन्नीस सौ सतासी में बीजेपी युवा मोर्चा से वो पहुंचे वहां पर और उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली बार अमित शाह विधायक बने और गुजरात में मोदी सरकार में वो मंत्री रहे। दो हज़ार चौदह में बीजेपी अध्यक्ष बने और अब देश के गृह मंत्री हैं। इसके अलावा एक और जो बड़ा नाम है बीजेपी से वो हैं जेपी नड्डा। इनके बारे में आप जानते हैं, जगत प्रकाश नड्डा जो है वो बीजेपी के अध्यक्ष हैं और लंबी सियासी पारी जो है इन्होंने खेली है, लंबा सियासी सफर इनका रहा है। उन्नीस सौ अठहत्तर में छात्र राजनीति में इन्होंने प्रवेश किया। उन्नीस सौ अठहत्तर में ABVP से जुड़कर छात्र राजनीति इन्होंने शुरू की और उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ये बनते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार विधायक बने और हिमाचल सरकार में इसके बाद वो मंत्री रहे। दो हज़ार चौदह में बीजेपी मुख्यालय से कैंपेन की मॉनिटरिंग इन्होंने की और मोदी सरकार में स्वास्थ्य मंत्री रहे और दो हज़ार उन्नीस में उत्तर प्रदेश प्रभारी इनको बनाया गया। दो हज़ार बीस में बीजेपी की कमान इनको सौंपी गई। इसके बाद बात करते हैं मोहन यादव की। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री हैं और शिवराज सरकार में ये मंत्री रहे हैं। अस्सी के दशक में ABVP से ये जुड़े और उन्नीस सौ चौरासी में ABVP उज्जैन के नगर मंत्री रहे। उन्नीस सौ अट्ठासी में ABVP मध्य प्रदेश के सहमंत्री और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य रहे और दो हज़ार तेरह में उज्जैन दक्षिण सीट से पहली बार विधायक बने। उज्जैन दक्षिण सीट से लगातार तीन बार से विधायक हैं। इसके बाद बात करते हैं भजनलाल शर्मा की, जो कि राजस्थान के नए मुख्यमंत्री हैं। पहली बार विधायक ये बने हैं और सीएम बन गए हैं। ABVP के कार्यकर्ता के तौर पर छात्र राजनीति से ये जुड़े और उन्नीस सौ नब्बे में ABVP के कश्मीर मार्च में ये सक्रिय रहे। उन्नीस सौ बयानवे में श्री राम जन्मभूमि आंदोलन में जेल भी ये जा चुके हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में भाजयुमो में जिम्मेदारी इनको मिली और सत्ताईस साल की उम्र में सरपंच भी ये बने और दो बार सरपंच और एक बार पंचायत समिति के सदस्य रहे।
तो बस एक बानगी भर ये नाम है, ये वो चंद बीजेपी नेता हैं जो हाल फिलहाल में सुर्खियों में रहे हैं। लेकिन बीजेपी में ऐसे नेताओं की फहरिस्त जो है वो बहुत लंबी है जिन्होंने ABVP के साथ छात्र राजनीति में कदम रखा और बीजेपी से जुड़े और सियासत में खूब नाम कमाया।